एलो स्टुदेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है कि एक्सपरिमेंटोफ मैंडल तो लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था मैटिठल के बारे में कि मैंडल ने गॉर्डण पी को ही कुछुना अपने अपने एक्सपरिमेंट के लिए और फिर हमने बात की थी कि हमने उसमें एक topic था कि मेंडल ने क्यों चुना था क्योंकि उसमें contrasting character होते थे तो फिर हमने contrasting character के बारे में discuss किया था कि वो कौन-कौन से contrasting character थे जिन्होंने जिसके कारण मेंडल नहीं garden peak को ही चूज किया था अपने experiment के लिये तो आज का मारा टॉपिक है experiment of mendl तो आप सभी लोग जानते हें कि mendl ने ही जेनेटिक्स की नीव कर थी और mendl ने ही जेनेटिक्स को समझाने के लिए बहुत सारे law बनाए थे जिनकों हम बॉलते हैं law of mendl ठीके और वो जितने भी जो law है जो मेंदल ने दिये थे वो सारे crosses पर dependent हैं ठीक है तो वो crosses कौन से हैं वो crosses हैं फर्स्ट है हमारा mono hybrid cross second है die hybrid cross, third है back cross और fourth है test cross and last है reciprocal cross तो ये सारे crosses क्यों दिये क्योंकि उन्हें अपने जो law थे उनको समझाने के लिए मेंडल ने इन सारे crosses को दिया था ठीक है अब हम बात करते हैं first mono hybrid cross की अब जो mono hybrid cross है वो base है genetic का और उसके basis पे ही मेंडल ने बहुत सारे law दिये हैं जिनको हम आगे discuss करेंगे ठीक है अब आप लोगों को ये पता हिए कि mono hybrid में हम केवल एक करेक्टर को define करते हैं किसी भी एक करेक्टर को जैसे हमने लास्ट वीडियो में seven contrasting character पढ़े थे तो हम अब उसमें से एक करेक्टर उठाते हैं जैसे कि हो गया की flower की जो height है ठीक है तो हम उसके बारे में अब discuss करेंगे तो इसमें हम first point क्या है this is the basis of genetics यह genetic ठीक है आधार है monohybrid cross जो है वो genetic का आधार है next point है one character is study और one pair of contrasting trade is study इसमें हम एक करेक्टर के बारे में study करते हैं लेकिन एक करेक्टर के भी जो contrasting pair है contrasting pair का मतलब for example जैसे हम हम करते हैं garden पी पे discuss करते हैं ठीक है हम उसके बारे में study करते हैं तो है तो वो मतर का पोधा लेकिन उसकी कुछ variety ऐसे भी है कुछ variety है जो tall है और कुछ variety है जो dwarf है तो वो एक ही पोधे में क्या मिले हमें दो contrasting character होगे एक लंबा पोध और एक छोटा पोधा तो हम आज उसके बारे में discuss करेंगी ठीक है अब next point है हमारा every character is controlled by gene आप लोगों को ये पताई है कि चाहे वो plant हो चाहे वो animal हो जितने भी जो organisms होते हैं उन सब को जो control होता है वह है किसके द्वारा होता है जीन के द्वारा होता है ठीक है तो जो gene होते है वो एक या एक से अधिक character को control करके रख सकते हैं ठीक है अब next point है when only a single pair of contrasting or differentiating character is considered in a cross it is called the mono hybrid cross तो इसका क्या मतलब है कि जब हम एक समय पर एक ही character के contrasting pair की जहां study करते हैं उस cross को हम क्या बोलते हैं आप देखते हैं कि मेंडल ने जो cross कराया था मोनो hybrid का वो कैसे क्या था तो उसने क्या लिया था कि उसने parental कर रहे हैं stem height की तो वो कैसे टॉल है और जो small y है वो कैसे करता है डिनोट करता है ड्वार्फ प्लांट को ठीक है और आप लोग इसमें देख रहे हैं कि इन दा पीवन जनेरेशन प्रडूज ओनली वन काइंड ओफ गैमिट तो होमो जाइगस क्या होते हैं ओर्गिनिजम हैविंग टू सिमिलर जीन और एलील फोर ए पर्टिकुलर केरेक्टर इन ए होमोलोगस पेयर ओफ क्रोमोसोम एग्जामपल कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी जब किसी भी ओर्गिनिजम में एक जैसे करेक्टर के लिए उसमें एक जैसे दो जीन पर्जेंट होते हैं क्रोमोसोम पर तो उसको हम क्या बोलते हैं होमो जाइगस जैसे आप एक्जामपल में देख रहे हैं कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी small t, तो ये दोनों क्या है, homo gygus condition है, ठीक है, तो हम देखते हैं कि हमें जो parent generation थी, जो parent character था, उससे हमें क्या मिले, अब उससे हमें दो gamit मिले, capital Y और small y, अब जब हम capital Y और small y का cross कराते हैं, तो इससे हमें मिलेगी F1 generation, F1 को हम क्या बोलते हैं, फिलिल generation, तो इसमें जब हम capital Y, small y का cross कराएंगे, तो हमें जो gamit मिलेगा, वो मिलेगा capital Y और small y, इसको हम क्या बोलते हैं, hybrid condition, या हम इसको बोलते हैं, heterogigous condition, ठीक है, the heterogigous F1 of spring produce two kind of gamit, तो हमें F1 generation में क्या मिला, heterogigous gamit मिले, ठीक है, अब देखते हैं कि heterogigous क्या होते हैं अब दिखते हैं कि heterogigous क्या होते हैं, ठीक है, organisms containing two different allele, और individual containing both dominant and receptive genes of an alleleic pair, it's called a heterogigous, मतलब कि homogigous में क्या था कि same allele का होना जो इस particular character को define करते हैं, जिनकी वज़र से होते हैं, तो उसको बोलते हैं, homogigous, ठीक है, heterogigous में क्या है, जब किसी भी character, different different character के लिए, जब different different allele organism में present होते हैं, तो वो क्या कहलाते हो, heterogigous, जैसे कि example देखे हैं, capital T, small T, प्लांट तो ये एक है, लेकिन इसमें जो character है, वो क्या है, अलग-अलग है, तो अलग-अलग character के लिए gene भी तो अलग-अलग होंगे ना, तो उसकों क्या ब character एक साथ होते हैं, तो उसकों क्या बोलते हैं, heterogigous, तो students हमें जो F1 generation मिली है, उसमें हमें दू गैमिट मिले हैं, और वो गैमिट कैसे है, hybrid है, मतलब कि एक capital Y है और एक small y है, तो ये क्या शो करता है, ये करता है tall plant को, क्यों, क्योंकि जो इसमें capital Y है, वो small y के उपर, small y प केवल हमें ये देखने को मिलता है, कि हमें सिर्फ tall plant ही प्राप्त होते हैं, ठीक है, जो F1 generation में कैसे plant produce होंगे, tall plant, क्यों, क्योंकि इसमें क्या होता है, जो capital Y है, वो small y को express होने नहीं देता है, तो ये कौन सी condition होती है, ये होती है, dominant condition, ठीक है, मेंडल ने जब ये cross कराया, तो उसमें क्या मिला, कि F1 generation में जो भी हमें plant प्राप्त हुए, वो सभी कैसे थे, वो थे tall plant, ठीक है, तो F1 generation में तो हमें जो condition मिली है, वो मिली है tall plant की capital Y और small y, लेकिन में मेंडल ने क्या किया, F2 generation में cross कराने के लिए, मेंडल ने क्या कराया, कि इसमें inter grading कराई, या जो हम F1 generation मिली है, capital T और small t, उसका जो cross कराया, वो F1 generation से ही कराया, capital T, small t, इसको हम क्या बोलते है, selfing या inter grading, ठीक है, तो ये जो cross है, ये जो आपको box दिखाए दे रहा है, F2 generation में, इसको हम क्या बोलते है, checkerboard या punet square भी बोलते है, punet square क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो सबसी पहले checkerboard दिया था, ये दिया था, punet में, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, ठीक है, तो अब देखते हैं कि, जो हम इस F2 generation में, जो हम cross कराते हैं, वो हम cross कराते हैं, capital Y और small y के बीच में, ठीक है, तो हम उपर की side जो लेते हैं, वो लेते हैं, male gamit, और side में, capital Y, small y, वो है female gamit, जब हम male gamit और female gamit का cross कराएंगे, तो हमें जो condition मिलेगी, वो कैसी मिलेगी, हमने cross कराया है, capital Y और capital Y, तो ये जो हमारी yellow आपको box दिखाए दे रहा है, उपर वाला जिसमें, दो gamit है, capital Y, capital Y, ये होते हैं, pure tall plant, ठीक है, और ज मिलता है, hybrid tall, tall क्यों, क्योंकि इसमें Y है, और Y क्या है, dominant condition में है, ठीक है, वो क्या है, dominant है, तो अब next है, जब हम small y और capital Y का cross कराते हैं, तो हमें मिलता है, capital Y, small y, वो भी कैसा है, hybrid tall है, और next जब हम small t और small t का cross कराते हैं, तो हमें कौन सा gamit में लेगा, pure draft gamit में लेगा, क्य तो क्योंकि वो दोनों small हैं ठीक है तो हमें इससे क्या मिला हमें इसमें क्या मिला एक तो हमें मिला pure tall plant और दो मिले hybrid tall plant hybrid क्यों क्योंकि उसमें क्या है एक capital T है और एक small T है मतलब कि एक dominant है और एक recessive form में है तो हम इसको क्या बोलेंगे hybrid tall plant तो और एक condition थी इसमें pure dark plant तो मेंडल ने जब F2 cross को किया तो उसमें फिर बाद में इनका एक ratio निकाला ratio था phenotypic ratio और genotypic ratio phenotypic ratio क्या होता है कि जो external feature होते हैं ठीक है हम उनको define करते हैं ठीक है the external feature of any plant is called the phenotype हम जब किसी भी plant के जो external features की बात करते हैं जैसे कि आप checker board में देख रहे हैं कि हमें तीन condition है इसमे capital T तीन जंगा capital T present है capital pure tall में, hybrid में और hybrid में तो हमें यह क्या दिखाए दे रहा है कि इसमें क्या है तीन plant तो tall है और एक कैसा है dwarf है तो इसके आधार पे जो phenotypic ratio आता है वो कैसा आता है 3 to 1 का 3 plant तो कैसे होए टॉल हुए और एक plant कैसा था dwarf था ठीक है तो next फिर देखा उन्होंने phenotypic ratio निकालने के बाद मेंडल ने दूसरा ratio निकाला था जीनोटाइपिक ratio जीनोटाइपिक रेशो में हम क्या देखते हैं हम इसमें study करते हैं जीन की तो अगर हम checkerboard को देखते हैं तो जो first column है उसमें हमें two capital T है तो इसमें तो जीन एक ही है क्योंकि दोनों homologous condition में है तो यह तो एक हुआ अब next column में आते है capital T और small T इसमें क्या है hybrid condition है तो इसमें दो different character है तो two different different character होने के लिए different different gene भी तो पर्जेञ्ट होँगे सेंट को ने क्या मिलता है कि समें different gene है और next में भी हमें कैसी condition मिली थी hybrid एक टॉल एक ड्वार्फ तो इसमें भी जीन different ही होंगे क्योंकि दो different character है और next last जो है हमारा pure dwarf वाला उसमें हमें कैसी condition है उसमें आप देख रहे हैं कि इसमें small t और small t है तो small t small t कैसा है homologous है same ही तो character है तो इसमें क्या होगा इसमें gene क्या होगा एक ही present होगा same gene present होगे और जो hybrid condition में है उसमें हमने रेखा कि इसमें different different gene है तो genotype को हम किस आधार पे ratio देते हैं gene के आधार पे कि हम इसमें gene को देखते हैं कि किस gamut में कौन से gene present है ठीक है तो इससे हमें क्या मिलता है एक तो हमें pure tall तो उसमें same gene है दूसरा हमें दो condition इसमें मिली है hybrid tall की तो उसमें different different gene है और last मिली हमें pure dwarf की तो उसमें क्या है उसमें भी same gene present है तो genotype जो ratio nical के आता है वो आता है 1 is to 2 is to 1 का 1 pure tall 2 hybrid tall और 1 dwarf pure dwarf मिलता है ठीक है तो मेंडल ने जो ये mono hybrid cross कराया था इसके आधार पे दो law दिये थे एक था law of dominance और second था law of segregation इनको हम next वीडियो में डिसकस करेंगे